Gangster love next episode. Vani Hari की बात सुन उसे देखने लगी, तभी उसे होश आया कि वह क्या बोले जा रही है, उसे क्या करना Hari किसी भी लड़की के साथ रहे। वहीं Hari ने अब उसके चेहरे के करीब आते हुए अपने होठों से Vani के गाल को छू लिया तो Vani इस पर धीरे से अपनी आंख बंद कर ली। अगर वो ये कहे कि उसे Hari के होने पर या ना होने पर फ़र्क पड़ता है तो झूठ बोल रही है। सच तो यह था कि वह Hari को अनदेखा नहीं कर पा रही थी। Vani अपनी सोच से बाहर निकल आई जब Hari ने बहुत धीरे से मगर बड़े ही मदहोशी से कहा, बेबी। Hari के मुंह से अपने लिए बेबी शब्द सुन Vani ने अपनी आंखों को और कसकर भींच लिया। Hari की आवाज़ में एक अलग ही कसक थी जो कि Vani के दिल को छूकर गुदगुदी कर रही थी। तभी उसके गुरु की Hari की गर्म सांसें अपने चेहरे पर महसूस की। Hari को अपने करीब आते हुए देख Vani उसके अगले कदम को भांप गई, इसलिए वह Hari के गले लग गई और उसके चेहरा Hari के सीने में छुपा लिया अपना चेहरा। Hari उसकी इस हरकत पर मुस्कुरा दिया और उसने Vani को अपनी बाहों में भरकर उसके हाथ को पकड़ते हुए कहा, बेबी मैं जानता हूँ मैं बहुत बुरा हूँ, पर तुमसे सच में इश्क है मुझे। मैं तुमसे बहुत बहुत प्यार करूँगा और तुम्हें बहुत खुश रखूँगा, बस मुझे कभी छोड़कर मत जाना। Vani ने उसकी बात सुनी और अपने मुंह से एक शब्द भी नहीं कहा। सच तो ये था कि उसने कभी और लड़ना चाहती थी Hari से, पर उसकी नज़दीकियों को देख वह चुप हो गई और सोने ही उसने सोना ही बेहतर समझा। इधर Hari वो नशे में होने की वजह से Vani के कुछ ना कहने पर उससे बातें किए जा रहा था। सुबह के समय Vani की आंख सबसे पहले खुली, ऐसा उसे लग रहा था। उसने धीरे से आंखें खोलते हुए उठने की कोशिश की तो उसे अपनी कमर पर किसी की भारी भरकम हाथ महसूस हुआ। Vani ने अब ठीक से आंखें खोलते हुए देखा तो वह इस समय Hari के सीने पर सिर रखे सो रही थी। Vani खुद को इस तरह से Hari के करीब देख घबरा गई। उसे कल रात की बातें याद आ गईं। यह क्या हो रहा था उसके साथ? वह जितना दूर गुरु Hari से जाना चाहती थी पर उतना ही उसके पास आ जाती थी। क्या वह धीरे धीरे पागल हो रही थी? Vani ने अपनी सोच को रोकते हुए उठना चाहा तो एक बार फिर हरी के हाथ ने उसे रोक लिया। उसने अब हरी के हाथ को हटा बेड से उठना चाहा कि तभी हरी ने उसको लपक से पकड़ पकड़ लिया और उसे अपने साथ बेड पर बैठा लिया। वानी ने उसकी इस हरकत पर चिढ़ते हुए कहा, अब क्या है, छोड़िए मुझे। हरी ने वानी को एक नज़र देखते हुए कहा, ये तो तुम अपने सपने में भी नहीं सोच सकती कि मैं तुम्हें छोड़ने वाला हूँ। अब तो ये साथ मेरे मरने के बाद ही छूटेगा। वानी ने गुरु की बात सुन उसे देखा और फिर अपने चेहरे को दूसरी तरफ़ करते हुए कहा, सुबह हो गई है। अपनी बात कहते हुए वानी के कान शर्म से लाल हो गए थे। वह इस समय हरी के सीने पर हाथ रखे उसे अपने आप से दूर करने की कोशिश कर रही थी, पर इस समय हरी शर्टलेस होकर लेटा हुआ था। हरी ने वानी को की बात सुनी और उससे कहा, मुझे पता है और अभी सुबह के दस बज रहे हैं। वानी हरी की बात सुन चिल्लाई, क्या? हरी ने अपना सिर हाँ में हिला दिया। आज की सुबह हरी की बाकी सुबह से बहुत अलग थी। आज वानी का रोता हुआ चेहरा उसके सामने नहीं था। कुछ सोचकर हरी ने अपनी बाहों से छटपटा रही वानी को आज़ाद कर दिया। फिर खुद उठकर उसने अपने फ़ोन को उठाया और वानी के पास आते हुए कहा, ये फ़ोटोज़ देखो और बताओ कि तुम्हें कौन सा घर अच्छा लगा। वानी अब उठकर ठीक से बैठ गई और उसने मुँह में मुँह मरोड़ते हुए कहा, मैं क्यों बताऊँ और क्या मेरी मर्ज़ी की कोई वैल्यू है? हरी ने अपनी आँख बंद की और फिर अचानक से वानी को अपने पास खींचते हुए कहा, क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगता कि मैं तुमसे प्यार से बात करूँ? जब देखो गुस्सा दिलाने का काम करती हो तुम। वानी गुरु की बात सुन डर गई। तभी हरी ने उसके कंधे पर अपना चेहरा टिकाते हुए कहा और फ़ोन रख दिया उसके हाथ में। घर हमारा है तो हम दोनों को ही पसंद आना चाहिए ना। मैं चाहता हूँ कि हमारे घर में हर चीज़ तुम्हारे पसंद की हो। वानी ने इस पर हरी को टोंट मारते हुए कहा, लोगों के घर उजाड़ कर अब आपको खुद का घर बनाना है, क्या मजाक है। इस पर हरी ने वानी को देखा और धीरे से कहा, हाँ बनाना है, पर अकेले नहीं, तुम्हारे साथ। वानी उसकी बात सुन कुछ कह पाती कि उसके रूम के डोर पर किसी ने नॉक किया। हरी आवाज़ सुन वानी से दूर हो गया। उसने सिर उठाकर धीरे से कहा, साले हमेशा गलत टाइम पर ही आते हैं।
ये कहते हुए हरी उठा और उसने जाकर डोर ओपन किया तो सामने छोटे खड़ा था, जो कि बहुत ज़ोरों से हाँफ रहा था। हरी ने उसे देख हैरानी से कहा, क्या क्या हुआ? तुझे इतना क्यों हाँफ रहा है? छोटे ने दरवाज़ा पकड़ते हुए कहा, ज़फ़र ज़फ़र आया है, वो इस समय ऊपर तेरे कमरे की ओर बढ़ रहा है। तो हेलो एवरीवन, I hope आपको ये एपिसोड भी पसंद आए बाकी के एपिसोड की तरह, और I hope आपको हरी की और वानी की लव स्टोरी पसंद आ रही होगी। तो बने रहिए इस स्टोरी में ऐसे ही स्टोरीज़ जानने के लिए, और अगर आपको इस स्टोरी का ज़रा सी भी पसंद आ रही हो तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको स्टोरी में क्या पसंद आ रहा है, और मुझे आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपको इस स्टोरी में आगे क्या देखना चाहते हैं। तो thank you for watching and subscribe कर दीजिए मेरे चैनल।